हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जिस लोन एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ, यहाँ पे आप इंस्टेंट Personalloan ले सकते हैं और कितना ले सकते हैं, तीन हज़ार से दस हज़ार तक आप लोन ले सकते हैं। और फ्रेंड्स, जब भी आप यहाँ पे रजिस्टर करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे तीन हज़ार लेना होगा, आपको दस हज़ार एक साथ नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जब इस एप्लीकेशन में आप रजिस्टर होंगे उस टाइम पे आप यहाँ पे दो से तीन हज़ार लोन ले सकते हैं। उसके बाद उसको रीपेमेंट करने के बाद आपका जो लिमिट है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। ऐसे इंक्रीज़ होते होते दस हज़ार तक पहुंच जाएगा, ठीक है। इसलिए आपको दो तीन बार यहाँ पे लोन लेना होगा। उसके बाद जो लास्ट टाइम है वहाँ पे आप दस हज़ार तक लोन ले सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। ऐसे आपको अपना लिमिट इंक्रीज़ करना होगा। तो यहाँ पे इस एप्लीकेशन का जो टोटल अबाउट सेक्शन है यहाँ पे पूरा दिया हुआ है, अच्छे से लिखा हुआ है। आप लोग चाके चाहते हैं तो यहाँ पे आके अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं इसके बारे में और भी डिटेल्स में बता देता हूँ। और यहाँ पे आपको लोन लेने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, यहाँ पे सिर्फ अपना आधार कार्ड और अपना आइडेंटिटी प्रूफ जो भी है, जैसे कि पैन कार्ड देने से ही आपको यहाँ पे लोन मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मैं इसके बारे में डिटेल्स में बता देता हूँ। यहाँ पे आपको रजिस्टर कैसे करना होगा और यहाँ पे आप लोन के लिए एलिजिबल कैसे होंगे, मैं आपको सीधा आपको बता देता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैं इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। और फ्रेंड्स, मैं इस एप्लीकेशन का लिंक अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप लोग इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद इस एप्लीकेशन का इंटरफेस ऐसे आपको देखने को मिलेंगे और यहाँ पे आपको कुछ परमिशंस देना होगा जहाँ पे आपको अलाउ करना होगा सब सब कुछ, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हर एक एप्लीकेशन में आपको मोबाइल नंबर हो या ईमेल से रजिस्टर करना होता है। तो यहाँ पे मैं रजिस्टर वाले ऑप्शन में क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मुझे अपना फ़ोन नंबर देना होगा और एक पासवर्ड यहाँ पे मुझे क्रिएट करना होगा और यहाँ पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को हमें यहाँ पे देना होगा, ठीक है। तो आप लोग भी इस प्रोसेस, इस स्टेप को कर लीजिए। तो मैं इस स्टेप को कंप्लीट करने के बाद आपको दूसरा स्टेप बता देता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको अपना पर्सनल डिटेल्स देना होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए मेरा जो लोन है वो तीन हज़ार यहाँ पे अनलॉक किया हुआ है और उसके बाद देखिए साढ़े तीन हज़ार है, उसके बाद चार हज़ार, आठ हज़ार भी है। इसके लिए आपको कुछ क्राइटेरिया कंप्लीट करना होगा, जैसे कि मैं आपको बता दिया, आप सबसे पहले यहाँ पे तीन हज़ार ही ले सकते हैं। उसके बाद इसे रिपेमेंट करने के बाद आपका जो दूसरा इंक्रीज लोन अमाउंट है वो अनलॉक हो जाएगा, जैसे कि साढ़े तीन हज़ार, चार हज़ार, ये सब अनलॉक हो जाएगा। उसके बाद आप उन सारे एप्लीके उन सारे अमाउंट को भी आप यहाँ पे लोन ले सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हम लोग अपना पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें नीचे क्लिक करना होगा और यहाँ पे देखिए दिया हुआ first name, last name, gender, marital status, education qualification, full name, relation, mobile number, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल्स में आके इसे फिल करना होगा। तो इसे मैं फिल करके आपको दूसरे स्टेप में ले जाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स में आपको अपना कंपनी का नेम देना होगा, कंपनी टाइप देना होगा, ठीक है, ज्वाइनिंग डेट, आपको सैलरी कितने मिलते हैं, उनके लैंडलाइन नंबर देना होगा, ठीक है। उसके बाद आपको अपना कलीग का फुल नेम देना होगा और उनके मोबाइल नंबर भी यहाँ पे आपको देना होगा। अगर आप लोग स्टूडेंट है तो अगर उसके बाद भी आप लोग इस एप्लीकेशन से लोन लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे आ, ऐसा कुछ समझ के आपको यहाँ पे दे देना होगा, ठीक है। मान लीजिए आप जॉब करने वाले हैं कुछ दिनों बाद, तो आप उस टाइप का कंपनी जो जिसमें आप जॉब करने वाले हैं उस कंपनी का नाम भी यहाँ पे आप लोग दे सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन कंपनी होना चाहिए। और यहाँ पे प्रूफ नहीं दिखेगा। मान लीजिए जैसे कि बहुत सारे एप्लीकेशन में चाहते हैं ना कि आपका बैंक का सैलरी स्लिप दिखाओ, आपका कंपनी का प्रूफ दिखाओ, आईडी कार्ड वगैरह दिखाओ, तो यहाँ पे ऐसा नहीं लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अपना डिटेल्स फिल करके आपको दूसरे स्टेप में ले जाके दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने अपना एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स यहाँ पे अपलोड कर दिया है। उसके बाद जब भी मैं एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स सेव कर दिया उसके बाद यहाँ पे बैंक आ गया। बैंक डिटेल्स यहाँ पे आपको देना होगा, देखिए नीचे दिया हुआ है बैंक अकाउंट इन्फॉर्मेशन, आपको यहाँ पे क्लिक करके अपना जो बैंक का आईएफएससी कोड है, अकाउंट नंबर है, यहाँ पे आपको देना होगा जिस भी बैंक अकाउंट में आप लोन को लेना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अपना आईएफएससी कोड और अकाउंट नंबर देना होगा, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे सेव में क्लिक कर देना होगा। तो इसे मैं फिल करके मैं आपको दूसरे स्टेप में ले जाता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने अपना बैंक डिटेल्स अपलोड कर दिया। उसके बाद सबसे लास्ट में जो स्टेप है वो है फ़ोटो। यहाँ पे आपको क्या करना होगा, अपना आधार कार्ड का फ़ोटो अपलोड करना होगा, पैन कार्ड का फ़ोटो अपलोड करना होगा, उसके बाद अपने सेल्फी लेना होगा। वो कैसे, तो यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर दिया हुआ है फेस रिकॉग्निशन, आपको यहाँ पे क्लिक कर के आपको अपना फेस का एक सेल्फी लेना होगा। जब भी आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कैमरा ऑन हो जाएगा और उसके बाद आपको अपना सेल्फी लेना होगा। उसके बाद नीचे देखिए अपना आधार कार्ड का फ्रंट का फ़ोटो अपलोड करना होगा, आधार कार्ड का बैक का फ़ोटो अपलोड करना होगा, उसके बाद अपना पैन कार्ड का फ्रंट का फ़ोटो अपलोड करके यहाँ पे आपको सेव में क्लिक कर देना होगा, ठीक है। तो चलिए मैं इसे कंप्लीट करके आपको लास्ट में जो प्रोसेस होता है उस उसके बारे में आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने अपना सेल्फी ले लिया, उसके बाद आधार कार्ड का फ़ोटो अपलोड कर दिया, उसके बाद पैन कार्ड भी अपलोड कर दिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमें क्या करना होगा, सेव करना होगा। सेव करने के बाद यहाँ पे देखिए दिया हुआ है आपको यहाँ पे एट डेज़ के लिए लोन मिलेंगे। सबसे पहले लोन अमाउंट आपको तीन हज़ार के लिए मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए प्रोसेसिंग फ़ी जो यहाँ पे कटेगा वो है छः सौ पैंतीस रुपये यहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ी कटेगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे देखिए जीएसटी वगैरह यहाँ पे कितना कटेगा, एक सौ चौदह रुपये। उसके बाद आपके बैंक अकाउंट में जो आएगा वो है दो हज़ार दो सौ पचास रुपये, ठीक है। नीचे देखिए दिया हुआ है आपका नाम वगैरह और यहाँ पे कलेक्शन अमाउंट कौन से बैंक अकाउंट में जाएगा वो भी नीचे दिया हुआ है, ठीक है। आपको जो रीपे करना होगा आठ दिन के बाद वो है तीन हज़ार तेईस रुपये, ठीक है। Three thousand twenty three rupees आपको रीपेमेंट करना होगा आठ दिन के बाद। तो यहाँ पे आज कितना तारीख है, आज है ट्वेंटी थ्री अक्टूबर दो हज़ार बीस और जो ड्यू डेट है वो है तीस अक्टूबर 2020। मतलब मुझे सात दिन के बाद मुझे जो आठवां दिन है उस दिन मुझे ये पे करना होगा, रीपेमेंट करना होगा। तो दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, अगर आपको बहुत ज़रूरी है लोन लेने के लिए तो आप तो ही आप लोग यहाँ से लोन लीजिए, ठीक है। उसके बाद अगर आप रीपेमेंट कर सकते हैं सात आठ दिन के बाद तो ही यहाँ से लोन लीजिए, ठीक है। आपको अगर ज़रूरत नहीं है तो यहाँ से मत लोन लीजिए, ठीक है। ये मैं आपको बार-बार हर एक वीडियो में आपको बता देता हूँ, अगर आपको बहुत ही ज़रूरी है तो ही ऐसे लोन लीजिए। और हाँ, आपको रीपेमेंट करना होगा। अगर आप लोग रीपेमेंट नहीं करते तो वो लोग फ़ोन वगैरह करते हैं, ठीक है, बहुत सारी दिक्कतें छोटा मोटा आते हैं। तो इसलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप अगर ऐसे लोन लेते हैं तो आप लोग ठीक टाइम से यहाँ पे भर दीजिए, ठीक है, भर देने का ट्राई कीजिए। तो यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे पूरा डिटेल्स यहाँ पे आ गया है। ड्यूरेशन डेज यहाँ पे एट डेज दिया हुआ है। लोन अमाउंट तीन हज़ार का है। प्रोसेसिंग फ़ी कटेगा छः सौ पैंतीस रुपये, जी एस टी कटेगा एक सौ चौदह रुपये, आपके पास आएंगे दो हज़ार दो सौ पचास रुपये। और आपका जो लोन डेट है वो है तेईस अक्टूबर और यहाँ पे आ, आपका जो रिपेमेंट है वो है तीन हज़ार तेईस रुपये और इंटरेस्ट कटेगा तेईस, सिर्फ तेईस रुपये, ठीक है। उसके बाद आपको जो ड्यू डेट है वो थर्टी अक्टूबर दो हज़ार बीस। और यहाँ पे जब भी आप लोग अप्लाई नाउ में क्लिक करेंगे तो ही आपके बैंक अकाउंट में दो से तीन घंटे के अंदर आपके बैंक अकाउंट में पैसे आपको मिल जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो I hope आप लोगों को ये एप्लीकेशन अच्छा लगा और एप्लीकेशन अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और हमारे इस चैनल पे न्यू आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, थैंक यू.